छत्तीसगढ़ में ईडी की कार्यवाही को लेकर दिल्ली में बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। भाजपा प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा कि छत्तीसगढ़ सरकार ने घोटाले की दुकान नहीं खोली, बल्कि इन घोटालों की फ्रेंचाइजी भी बांटी हुई है। इन्हीं वजहों से आज जांच एजेंसियों के छापे वहां पड़ रहे हैं। भाजपा प्रवक्ता ने कहा कि छत्तीसगढ़ सरकार की छवि धूमिल करने की हमें जरूरत नहीं है। उन्होंने छत्तीसगढ़ सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि अब वो जमाना गया जब लगता था कि भ्रष्टाचार हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। इससे पहले भूपेश बघेल ने दिल्ली में केंद्र सरकार पर आरोप लगाए थे।
नहीं, जहां तक छत्तीसगढ़ की सरकार है और उनकी छवि है, छवि को धूमिल करने के लिए हमारी आवश्यकता नहीं है। जिस प्रकार के बड़े बड़े घोटाले, घोटालों की दुकान, घोटालों की मंडली छत्तीसगढ़ की सरकार ने खोला हुआ है और उसका फ्रेंचाइजी भी बांटा हुआ है। हेडक्वार्टर तो है ही कहां, आप जानते हैं, उसके फ्रेंचाइजी भी है। तो स्वाभाविक रूप से जब इस प्रकार से भ्रष्टाचार के दुकान खुलेंगे, घोटाले होंगे, चाहे वो सट्टा के घोटाले हों या वो शराब के घोटाले हों, चाहे वो कोयला के घोटाले हों, तो स्वाभाविक रूप से छींट उनके ऊपर पड़ेंगे। और जब पेड किया है ब्राइब तो होंगे ही रेड, रेड तो होंगे ही, रेड क्यों नहीं होंगे? वो जमाना लद गया, वो जमाना बदल गया है जब आपको लगता था कि भ्रष्टाचार हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। आप बताइए, आपने चार्जशीट देखा है कि नहीं मुझे पता नहीं, आप बताइए जिन लोगों ने चार्जशीट पढ़ा होगा, ये लगभग 37 पेजेस का चार्जशीट है। इस चार्जशीट में स्पष्ट रूप से कहा गया है एएसआई चंद्रभूषण वर्मा, ये चंद्रभूषण वर्मा जो एएसआई है, पुलिस का एक, एक अधिकारी है, पैंसठ करोड़ रुपए का लेन देन वो खुद स्वीकार करता है और वो स्वीकार करते हुए रवि उप्पल जी का नाम लेता है। कौन है ये रवि उप्पल? और बाकी जिनका नाम लेता है विनोद शर्मा, कौन है ये विनोद शर्मा? ये मुख्यमंत्री के खुद के लोग, जब उनका नाम चार्जशीट में आता है और खुद ये कन्फेशन स्टेटमेंट में लिया गया है, तो आपको क्या लगता है इस पर किसी प्रकार की कार्यवाही नहीं होनी चाहिए? केवल इतना ही नहीं, कोयला घोटाला लगभग 540 करोड़ रुपए का, उसमें उप सचिव सौम्या चौरासिया का क्या रोल था? क्या आज सौम्या चौरासिया जिसके घर से नोटों के बंडल निकले थे और नोटों के बंडल को आप सभी बंधुओं ने दिखाया था टीवी में भी, क्या जब घर से नोटों के बंडल निकलेंगे तो उस पर कोई कार्यवाही नहीं? कौन सुपर सीएम कौन था? ये सौम्या चौरासिया कौन थी जो जेल के अंदर है? और कौन कौन से कांग्रेस के कार्यकर्ता आज जेल के अंदर है, ये आप भी जानते हैं। तो स्वाभाविक रूप से जब ऐसी कार्य, कार्यवाही होगी, इस प्रकार का भ्रष्टाचार होगा, तो सख्त कार्यवाही होगी। शराब के घोटाले में 2000 करोड़ से अधिक का घोटाला हुआ है। दो दो काउंटर खोल करके वहां हवाला का कांड किया गया है। तो स्वाभाविक रूप से कार्यवाही तो होगी ही, इसमें किसी को अपोलोजेटिक होने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल सीना ठोक के कहना चाहिए, अगर जनता को लूटोगे, देश के पैसे का इस प्रकार से आप लूट खसोट मचाओगे तो जनता के पैसे को बचाने के लिए एजेंसीज अपना काम करेगी।